Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज हम डिस्कस करेंगे वीकली Current Affairs को। दोस्तों, ये जो वीकली Current Affairs होगा ये 18 से 24 October के बीच का होगा और इसमें हम जितने भी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे, तो आप इस लेक्चर को बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों, अगर आपको इस लेक्चर का Pdf प्राप्त करना है तो हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइएगा, जिसका link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। अगर आप हमसे व्हाट्सएप के माध्यम से भी जुड़ना चाहते हैं तो हमारे व्हाट्सएप नंबर है छियासी जीरो दो इकतीस संतानवे तेरह और दूसरा नंबर है दोस्तों सतासी सत्तर तिरपन साठ जीरो नौ। इसके अलावा आप Studykar को खबरिया पर फॉलो कर सकते हैं, जहां पर आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑडियो लेक्चर मिल जाएंगे। इसके अलावा आपको मेरा मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का ऑडियो कोर्स मिल जाएगा बहुत ही कम कीमत पर। तो दोस्तों, आप उस कोर्स को परचेज कर लीजिएगा, आपके एग्जाम में उसका फायदा जरूर मिलेगा। चलिए फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। तो आप बहुत ही ध्यान से सुनिएगा इस लेक्चर को, और इसमें जितने भी क्वेश्चन डिस्कस किए गए हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए गए हैं। तो पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश की फुटबॉल टीम ने सैफ चैंपियनशिप 2021 को अपने नाम कर लिया है? तो दोस्तों, उस देश का नाम है भारत, यानी भारत ने सैफ चैंपियनशिप 2021 का खिताब अपने नाम कर लिया है। अब यहाँ पर सैफ का फुल फॉर्म क्या होता है? तो इसका फुल फॉर्म होता है साउथ एशियन फुटबॉल फेडरेशन। क्या होता है दोस्तों? South Asian football federation. इसका आयोजन किया गया था मालदीव में, यानी सैफ चैंपियनशिप 2021 का आयोजन कहां पर किया गया था? मालदीव में, और आयोजन हुआ था 1 से लेकर के 16 October 2021 के बीच में। दोस्तों, इसमें विजेता टीम भारत रही है और भारत ने सैफ चैंपियनशिप का खिताब आठवीं बार अपने नाम किया है। उप विजेता टीम कौन सी रही है? नेपाल, तीसरे नंबर पर मालदीव और चौथे नंबर पर बांग्लादेश की टीम रही है। दोस्तों, टॉप स्कोरर रहे हैं भारत के सुनील छेत्री, जिन्होंने 5 गोल किए हैं। इसके अलावा बेस्ट प्लेयर का खिताब मिला है भारत के सुनील छेत्री को। याद रखिएगा, सुनील छेत्री भारत की फुटबॉल टीम के कप्तान भी हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में एक्स युद्धाभ्यास 21 का आयोजन भारत और किस देश की के बीच शुरू हुआ है? तो आंसर इसका अमेरिका, यानी भारत और अमेरिका के बीच एक्स युद्धाभ्यास 21 का आयोजन किया गया है। तो इस युद्धाभ्यास में कितने देशों ने हिस्सा लिया है? दो देशों ने। कौन-कौन से देश हैं इसमें? भारत और अमेरिका। इसका आयोजन कहाँ किया गया है? तो आपको बहुत ही ध्यान से सुनना है। इसका आयोजन किया गया है Elmendorf Richardson military base, Alaska, America में इसका आयोजन किया गया है। दोस्तों, इसका आयोजन कब से कब तक हुआ है? तो 15 से लेकर के 29 October के बीच एक्स युद्धाभ्यास 21 का आयोजन किया जाएगा। इसका उद्देश्य है संयुक्त राष्ट्र के निर्देश पर आतंकवाद का सामना करना और इसे हराने के लिए प्रशिक्षण प्राप्त करना। दोस्तों, इस युद्धाभ्यास में अमेरिका की तरफ से 300 जवान शामिल होंगे और भारतीय सेना की तरफ से 350 जवान शामिल होंगे। अगला क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा आप। हाल ही में भारत की 21वीं महिला ग्रैंड मास्टर कौन बनी है? तो उनका नाम है दिव्या देशमुख, यानी दिव्या देशमुख देश की 21वीं महिला ग्रैंड मास्टर बनी है। उन्होंने यह खिताब हासिल किया है हंगरी की राजधानी बुडापेस्ट में। तो हंगरी की राजधानी बुडापेस्ट में फर्स्ट सैटरडे ग्रैंड मास्टर शतरंज टूर्नामेंट 2021 का आयोजन किया गया है, जहां पर उन्होंने जीत हासिल करते हुए भारत की 21वीं महिला ग्रैंड मास्टर का खिताब अपने नाम कर लिया।
दोस्तों, दिव्या देशमुख महाराष्ट्र की रहने वाली हैं और अभी इनकी उम्र केवल 15 साल है। दोस्तों, अब सवाल उठता है कि भारत की पहली महिला ग्रैंड मास्टर कौन थी? तो उनका नाम था एस विजयलक्ष्मी, जिन्होंने साल 2000 में 24 जुलाई के दिन देश की पहली महिला ग्रैंड मास्टर होने का खिताब या गौरव अपने नाम कर लिया था। दोस्तों, पुरुषों की बात करें तो पुरुषों के पहले ग्रैंड मास्टर कौन है? तो विश्वनाथन आनंद भारत के पहले ग्रैंड मास्टर हैं। अगला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के द्वारा अंतरिक्ष में पहली बार किसी फिल्म की शूटिंग की गई है? तो उस देश का नाम है रूस। यानी रूस दुनिया का पहला ऐसा देश बन गया है जिसने अंतरिक्ष में किसी फिल्म की शूटिंग की है। दोस्तों, आप ध्यान से सुनिएगा, इस फिल्म का नाम क्या है? तो उस फिल्म का नाम है चैलेंज। यानी चैलेंज फिल्म का का जो शूटिंग है वो कहाँ पर किया गया है? अंतरिक्ष में किया गया है। और जो इसकी टीम थी, यानी जो फिल्म की टीम थी, उसको कहा जाता है फिल्म क्रू। तो ये फिल्म क्रू जो है रूस का, ये 12 दिनों तक अंतरिक्ष में रहा और उसने चैलेंज फिल्म के 30 से लेकर के 40 मिनट के एक सीक्वेंस को वहां पर फिल्माया है, यानी उसको रिकॉर्ड किया है। तो दोस्तों, याद रखना है कि अंतरिक्ष में पहली बार किस देश ने किसी फिल्म की शूटिंग की है, तो उस देश का नाम है रूस। कौन सी फिल्म है जिसकी शूटिंग की गई है अंतरिक्ष में, तो उस फिल्म का नाम है चैलेंज। कितने मिनट का जो वीडियो था वो फिल्माया गया है, तो 35 से लेकर के 40 मिनट का जो सीक्वेंस था उसको फिल्माया गया है कहां पर? अंतरिक्ष में। दोस्तों, ये टीम कितने दिनों तक अंतरिक्ष में रही है फिल्म बनाने वाली, तो ये 12 दिनों तक टीम रही है कहां पर? अंतरिक्ष में। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस सरकार के द्वारा मेरा घर मेरे नाम योजना को शुरू किया गया है? तो उस सरकार का नाम है पंजाब सरकार। दोस्तों, हाल ही में पंजाब के मुख्यमंत्री कौन है? चरणजीत सिंह चन्नी। तो उन्होंने गांव और शहरों की लाल लकीर के भीतर बने शहर घरों में रहने वाले लोगों को मालिकाना हक देने के लिए मेरा घर मेरे नाम योजना की शुरुआत की है। दोस्तों, यहाँ पर लाल लकीर का मतलब क्या है, तो आप बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। जमीन के उस हिस्से को लाल लकीर कहा जाता है जो कि गांव की बस्ती का हिस्सा होता है और इसका उपयोग केवल गैर कृषि उद्देश्यों के लिए किया जाता है। तो चरणजीत सिंह चन्नी का यह कहना है कि जो भी लोग लाल लकीर के अंदर रह रहे हैं उन लोगों को उस घरों का मालिकाना हक दिया जाएगा। तो दोस्तों, आशा करते हैं कि ये लेक्चर आपको समझ में आ रहा है। अगर आपको ये लेक्चर समझ में आ रहा है, पसंद आ रहा है, तो आप लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों को शेयर जरूर करिएगा सभी प्लेटफॉर्म पर, जिससे Studykar को सपोर्ट मिल सके। चलिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बने हैं? तो उनका नाम है शाकिब अल हसन। दोस्तों, बांग्लादेश के ऑलराउंडर हैं शाकिब अल हसन। तो उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे ज्यादा विकेट लेने का कारनामा किया है। दोस्तों, उन्होंने श्रीलंका के तेज गेंदबाज लसित मलिंगा को भी पीछे छोड़ दिया है। शाकिब अल हसन की बात करें तो उन्होंने नवासी मैचों में 108 विकेट हासिल किए हैं। कितने मैचों में दोस्तों? नवासी मैचों में 108 विकेट।
लसित मलिंगा ने चौरासी मैचों में 107 विकेट हासिल किए हैं, जबकि इस लिस्ट में न्यूजीलैंड के तेज गेंदबाज टिम साउदी तीसरे नंबर पर हैं, जिन्होंने तिरासी मैचों में निन्यानवे विकेट हासिल किए हैं। तो दोस्तों याद रखिएगा कि अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज का नाम है साकिब अल हसन, जिन्होंने नवासी मैचों में 108 विकेट हासिल किए हैं। दूसरे नंबर पर हैं श्रीलंका के लसित मलिंगा, जिन्होंने चौरासी मैचों में 107 विकेट लिए हैं। और तीसरे नंबर पर हैं दोस्तों न्यूजीलैंड के टिम साउदी, तो उन्होंने तिरासी मैचों में निन्यानवे विकेट हासिल किए हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस प्रदेश की सरकार ने शिक्षण संस्थानों में आरोग्य वाटिका लगाने की घोषणा की है? तो उस सरकार का नाम है उत्तर प्रदेश सरकार। यानी उत्तर प्रदेश की सरकार के द्वारा प्रदेश के सभी स्कूल और कॉलेजों में आरोग्य वाटिका लगाने की घोषणा की गई है। दोस्तों इस वाटिका में औषधीय पेड़ पौधे लगाए जाएंगे और इन पेड़ पौधों के औषधीय गुणों से छात्र छात्राओं और अभिभावकों को अवगत कराया जाएगा। दोस्तों सरकार ने घोषणा की है कि शिक्षण संस्थानों में आरोग्य वाटिका बनाए जाने का उद्देश्य ये है कि औषधीय वनस्पतियों और उनके प्रयोगों की प्राचीन परंपराओं के संबंध में विद्यार्थियों को जागरूक करना है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? योगी आदित्यनाथ हैं। और यहाँ की राज्यपाल कौन है? आनंदीबेन पटेल हैं। तो ये भी आप नोट डाउन कर लेंगे। चलिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है, फोर्ब्स इंडिया के द्वारा सबसे प्रभावशाली एक्टर्स की सूची में किस अभिनेत्री को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो उनका नाम है रश्मिका मंदाना। यानी रश्मिका मंदाना ने फोर्ब्स इंडिया के द्वारा जो जारी की गई प्रभावशाली एक्टर की सूची है उसमें प्रथम स्थान हासिल किया है। दोस्तों याद रखिएगा कि जो फोर्ब्स है वो है एक प्रकार की पत्रिका है और वह इस प्रकार के एक्टर्स की सूची और अन्य लोगों की सूची जारी करता रहता है। तो उसने हाल ही में प्रभावशाली एक्टर्स की सूची जारी की है जिसमें रश्मिका मंदाना को प्रथम स्थान हासिल हुआ है। दोस्तों उन्होंने विजय देवरकोंडा और यश को भी पीछे छोड़ दिया है। याद रखिएगा कि जो रश्मिका मंदाना है उन्होंने सामंथा, विजय देवरकोंडा और यश को भी पीछे छोड़ दिया है। अपने सोशल मीडिया पेजों पर फॉलोअर्स की संख्या में अधिक वृद्धि को दर्ज करते हुए रश्मिका मंदाना ने सबसे प्रभावशाली एक्टर्स की सूची में प्रथम स्थान हासिल किया है। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की चौथी आम सभा कब से शुरू हुई? तो इसका आंसर है 18 अक्टूबर से। यानी अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन है उसकी चौथी आम सभा का आयोजन कब से हुआ? 18 अक्टूबर 2021 से। दोस्तों याद रखिएगा कि इस आम सभा का आयोजन 18 से लेकर 21 अक्टूबर के बीच हुआ है और सभा की अध्यक्षता की है भारत के बिजली, नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री कौन है? आर के सिंह। तो इन्होंने इस चौथी आम सभा की अध्यक्षता की है। याद रखिएगा कि अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन या इंटरनेशनल सोलर अलायंस के अध्यक्ष भी कौन है? आर के सिंह हैं। दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की चौथी सभा के दौरान वन सन, वन वर्ल्ड और वन ग्रिड पर चर्चा की गई है और इसके अलावा सौर ऊर्जा से जुड़े और अन्य पहलुओं पर भी चर्चा की गई है। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको बहुत ही ध्यान से सुनना है। हाल ही में जम्मू और कश्मीर प्रशासन की रियल एस्टेट विकास के लिए किसके साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? यानी जम्मू और कश्मीर प्रशासन ने रियल एस्टेट के विकास के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो आंसर इसका दुबई सरकार के साथ। दोस्तों, जम्मू और कश्मीर प्रशासन ने रियल एस्टेट डेवलपमेंट के लिए औद्योगिक पार्कों, IT टावरों, बहुउद्देशीय टावरों, लॉजिस्टिक, मेडिकल कॉलेज और सुपर स्पेशलिटी अस्पताल के लिए दुबई सरकार के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। दोस्तों, समझौता ज्ञापन राज्य में निवेश को आकर्षित करेगा, यानी कि जो जम्मू कश्मीर राज्य और दुबई सरकार के बीच जो समझौता हुआ है, उस समझौते से जम्मू कश्मीर में निवेश को आकर्षित किया जाएगा। यह पूरी तरह से दुनिया को एक मजबूत संकेत देगा कि जम्मू कश्मीर भारत के विकास का एक महत्वपूर्ण स्तंभ है। दोस्तों, दुबई की विभिन्न संस्थाओं ने जम्मू कश्मीर में निवेश करने में भी रुचि दिखाई है। अगला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। हाल ही में विश्व ऑस्टियोपोरोसिस दिवस कब मनाया गया? तो आंसर है इसका 20 October को। दोस्तों, अगर आपको ये लेक्चर पसंद आ रहा है तो आप लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों को शेयर जरूर करिएगा और अगर आपको इस लेक्चर का Pdf प्राप्त करना है तो हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करिएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दोस्तों याद रखिएगा, लाइक जरूर करिएगा इस लेक्चर को। तो विश्व ऑस्टियोपोरोसिस दिवस कब मनाया जाता है? 20 October को। अब हम बात करते हैं कि ये ऑस्टियोपोरोसिस क्या है। तो यह हड्डियों से संबंधित एक बीमारी है जिसमें हड्डियों में खनिज तत्वों की कमी हो जाती है और जिसके कारण हड्डियां कमजोर हो जाती हैं। दोस्तों, इसके कुछ लक्षण हैं, यानी ऑस्टियोपोरोसिस के कुछ लक्षण हैं। तो उसके लक्षणों की बात करें तो लक्षण है सांस की तकलीफ होना, हड्डी टूट जाना और पीठ के निचले हिस्से और गर्दन में दर्द होना। दोस्तों, इस रोग में हड्डियां इतनी कमजोर हो जाती हैं कि हल्के से झटके से हड्डियां टूट भी जाती हैं। तो दोस्तों, हर साल विश्व ऑस्टियोपोरोसिस दिवस कब मनाया जाता है? 20 October को मनाया जाता है। इसका उद्देश्य है ऑस्टियोपोरोसिस रोग के बारे में जागरूकता को बढ़ाना। दोस्तों, इस विषय को पहली बार, यानी यह दिवस पहली बार 20 October 1996 को यूनाइटेड किंगडम की नेशनल ऑस्टियोपोरोसिस सोसाइटी के द्वारा मनाया गया था। 2021 की थीम सुनिएगा, या 2021 का विषय क्या था? हड्डियों की मजबूती की सेवा। क्या है दोस्तों? हड्डियों की मजबूती की सेवा। अगला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 2022 में कौन सा राज्य South Asian Federation cross country championship की मेजबानी करेगा? तो उस राज्य का नाम है त्रिप नागालैंड, यानी नागालैंड जो है वो South Asian Federation cross country championship 2022 की मेजबानी करेगा। दोस्तों, South Asian Federation cross country championship का आयोजन नागालैंड में 15 जनवरी 2022 से किया जाएगा और यह होगा नागालैंड की राजधानी कोहिमा में। दोस्तों, अब सवाल उठता है कि इस चैंपियनशिप में कौन-कौन से देश शामिल होंगे, तो उसमें नेपाल, मालदीव, श्रीलंका, बांग्लादेश, भूटान और भारत इसमें शामिल होंगे। इसकी घोषणा किसने की है? तो इसकी घोषणा की है एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडिया के एसोसिएटेड उपाध्यक्ष आबू मेहता ने। दोस्तों, नागालैंड में आयोजित होने वाला यह अब तक का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय कार्यक्रम होगा, तो इससे पूर्वोत्तर के राज्यों में एथलेटिक्स को बढ़ावा मिलेगा। या एक बात और ध्यान से सुनिएगा कि जो South Asian Federation cross country championship है, यह एथलेटिक्स से रिलेटेड एक प्रतियोगिता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय टेबल टेनिस महासंघ की विश्व रैंकिंग में कौन सा खिलाड़ी नंबर वन पर पहुंच गया है? तो उस खिलाड़ी का नाम है पायस जैन। पारस नहीं दोस्तों, पायस जैन। तो पायस जैन भारत के एक उभरते हुए टेबल टेनिस खिलाड़ी हैं। तो उन्होंने लड़कों के अंडर 17 वर्ग में अच्छा प्रदर्शन किया है, जिसके चलते वो विश्व रैंकिंग में शीर्ष स्थान पर पहुंच गए हैं। उनसे पहले यह उपलब्धि हासिल की थी मानव ठक्कर ने, जिन्होंने जनवरी 2020 में अंडर 21 वर्ग में नंबर वन की रैंकिंग हासिल की थी। दोस्तों पायस जैन की बात करें तो वह दिल्ली के रहने वाले खिलाड़ी हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने एक बार फिर से पनडुब्बी से नई बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण किया है? तो दोस्तों उस देश का नाम है उत्तर कोरिया, यानी उत्तर कोरिया के द्वारा पनडुब्बी से नई बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण किया गया है। उत्तर कोरिया ने एक बार फिर से पनडुब्बी से नई बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण किया है। याद रखिएगा, उत्तर कोरिया ने इससे पहले भी इस प्रकार का परीक्षण किया है। दक्षिण कोरियाई सेना के अनुसार उत्तर कोरिया ने जापान के समुद्री तट के करीब पनडुब्बी से एक बैलिस्टिक मिसाइल दागी है। दोस्तों दागी गई मिसाइल 60 किलोमीटर की अधिकतम ऊंचाई पर लगभग 450 किलोमीटर दूरी तक गई है। दोस्तों उत्तर कोरिया ने एक पनडुब्बी से नई और छोटी बैलिस्टिक मिसाइल का परीक्षण करके क्षेत्र में तनाव को फिर से बढ़ा दिया है, क्योंकि दोस्तों जब भी उत्तर कोरिया कोई भी मिसाइल का परीक्षण करता है तो जापान, अमेरिका और दक्षिण कोरिया में तनाव बढ़ जाता है, क्योंकि ये देश इसके पास लगे हुए हैं और उत्तर कोरिया का कोई ठिकाना नहीं रहता है कि वह कब क्या कर दे। चलिए फ्रेंड्स, अब हम जानते हैं कि यह बैलिस्टिक मिसाइल क्या होती है। तो जब किसी मिसाइल के साथ दिशा बताने वाला यंत्र लगा दिया जाता है तो वह मिसाइल बैलिस्टिक मिसाइल बन जाती है। यानी कि कोई भी मिसाइल किस दिशा में जाएगी इसको बताने वाला अगर कोई यंत्र लगा हुआ है किसी मिसाइल में तो उस मिसाइल को हम बैलिस्टिक मिसाइल कहते हैं। दोस्तों यह क्या होती है कि यह मिसाइल सबसे पहले ऊपर की तरफ तेजी से जाती है, जब इसको छोड़ा जाता है तो यह ऊपर की तरफ तेजी से जाती है और फिर इसके बाद गुरुत्वाकर्षण के अनुसार यह नीचे आकर के अपने लक्ष्य को भेदती है, यानी लक्ष्य पर गिरती है, जिसके कारण उसका जो लक्ष्य होता है वो डिस्ट्रॉय हो जाता है। चलिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। हाल ही में प्रधानमंत्री ने उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर हवाई अड्डे का उद्घाटन किया है? तो आंसर है इसका कुशीनगर में, यानी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में एक हवाई अड्डे का उद्घाटन किया गया है। याद रखिएगा कि यह जो हवाई अड्डा है यह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। दोस्तों कुशीनगर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के उद्घाटन के बाद जो उत्तर प्रदेश की बौद्ध सर्किट है, यानी बुद्ध से जुड़े जितने भी उत्तर प्रदेश में स्थान है उनको जोड़ा जा रहा है, तो उसको मजबूती मिलेगी, यानी उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा जो चलाया गया बौद्ध सर्किट है उसको मजबूती मिलेगी। दोस्तों इस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर श्रीलंका से एक फ्लाइट उतारी गई जिसमें दर्जनों बौद्ध भिक्षु शामिल थे, यानी उस फ्लाइट में श्रीलंका से दर्जनों बौद्ध भिक्षु आए थे और उनके साथ कई हस्तियां भी उस हवाई अड्डे पर उतरी थी। दोस्तों याद रखिएगा कि कुशीनगर एक अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध तीर्थ स्थल है जहां पर भगवान बुद्ध को महापरिनिर्वाण प्राप्त हुआ था, यानी भगवान बुद्ध का महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ था? कुशीनगर में। कुशीनगर की बात करें तो कुशीनगर बौद्ध सर्किट का एक केंद्र बिंदु है और इस परिपथ में लुम्बिनी, सारनाथ और गया भी शामिल हैं। दोस्तों, इस हवाई अड्डे के उद्घाटन के बाद बौद्ध सर्किट के लुम्बिनी, बोधगया, सारनाथ, कुशीनगर, श्रावस्ती, राजगीर, संस्का और वैशाली की यात्रा अब समय से पूरी हो जाएगी, यानी इनके स्थान पर पहुँचने के लिए बहुत ही कम समय लगेगा। दोस्तों, कुशीनगर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा प्रदेश का यानी उत्तर प्रदेश का तीसरा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। इसका जो रनवे है वो प्रदेश के सभी हवाई अड्डों के रनवे से बड़ा है और इस पर वाइड बॉडी एयरक्राफ्ट को भी आसानी से उतारा जा सकता है। दोस्तों, इसमें श्रीलंका, जापान, ताइवान, दक्षिण कोरिया, चीन, थाईलैंड, वियतनाम, सिंगापुर से आने वाले पर्यटकों के लिए कुशीनगर पहुँचना और क्षेत्र की समृद्ध विरासत का अनुभव करना अब बहुत ही सरल हो जाएगा। दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कि उत्तर प्रदेश में कितने अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं। तो पहला हवाई अड्डा है चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो कि लखनऊ में है। दूसरा है लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो कि वाराणसी में है। और तीसरा है कुशीनगर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। तो इस प्रकार से उत्तर प्रदेश में तीन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हो जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2021 को जारी किया गया है, इसमें भारत का स्थान क्या है? तो आंसर होगा इसका इकहत्तरवां। यानी दोस्तों, वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक में भारत का स्थान कौन सा है? इकहत्तरवां है। यह जो संस्करण जारी किया गया है 2021 में वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक का, यह दसवां संस्करण है और इसको डिजाइन किया है इको इकोनॉमिक्स इंपैक्ट ने। किसने दोस्तों? इकोनॉमिक्स इंपैक्ट ने। इसकी अगर हम 113 देशों की बात करें तो भारत का स्थान इसमें संतावन दशमलव दो अंकों के साथ इकहत्तरवां है। तो वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक में कितने देश शामिल हुए थे? तो 113 देश शामिल हुए थे, उसमें भारत का स्थान कौन सा है? इकहत्तरवां है। अगर हम भारत के पड़ोसी देशों की बात करें तो पाकिस्तान का पचहत्तरवां, श्रीलंका का सतहत्तरवां, नेपाल का उन्यासीवां और बांग्लादेश का चौरासीवां स्थान है। इसके अलावा चीन की अगर हम बात करें तो इसमें चौंतीसवां स्थान है। दोस्तों, Ireland, Australia, United Kingdom, Finland, Switzerland, Netherland, Canada, Japan, France और अमेरिका ने शीर्ष रैंक को साझा किया है, यानी शीर्ष स्थान पर ये सभी देश शामिल हैं। और इनकी अगर हम स्कोर की बात करें तो इनका स्कोर सतहत्तर दशमलव आठ से लेकर के अस्सी अंक तक है। तो दोस्तों, शीर्ष देशों में आयरलैंड है, ऑस्ट्रेलिया, यूके, फिनलैंड देश आते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री राशन आपके द्वार योजना को लागू किया है? तो उस राज्य का नाम है दोस्तों मध्य प्रदेश, यानी मध्य प्रदेश की सरकार ने मुख्यमंत्री राशन आपके द्वार योजना को लागू करने का निर्णय लिया है। इस योजना के तहत क्या किया जाएगा कि जो राशन है, यानी जो उचित मूल्य की दुकान है, उसका जो राशन है वो घरों तक पहुंचाया जाएगा। लेकिन अभी ये लाभ जो है वो आदिवासी परिवारों को ही मिलेगा। दोस्तों, इसे राज्य के आदिवासी विकास खंडों में ही अभी लागू किया गया है। तो इसमें 16 जिलों के चौहत्तर विकास खंड शामिल किए गए हैं, जिसमें 7,511 गाँव शामिल हैं। चलिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत में कोरोना टीकाकरण के कितने आंकड़े को छू लिया है? तो जो भारत है उसने हाल ही में 100 करोड़ के आंकड़े को छू लिया है। दोस्तों, हाल ही में भारत ने कोरोना वायरस महामारी के खिलाफ टीकाकरण के अभियान में 100 करोड़ के टीकाकरण का आंकड़ा छू लिया है।
दोस्तों, इसका जश्न मनाने के लिए केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया ने एक गीत को लॉन्च किया है, जिसका, जिसके बोल हैं टीके से बचा है देश। दोस्तों, अगर हम इस गाने की बात करें यानी इस गीत की बात करें तो इस गीत को आवाज दी है कैलाश खेर ने। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 16 जनवरी 2021 को भारत में कोविड 19 टीकाकरण के अभियान की शुरुआत की थी। तो याद रखिएगा, भारत में टीकाकरण की शुरुआत कब से हुई थी कोरोना वायरस के, तो वो हुई थी 16 जनवरी 2021 से। उसके 9 महीने बाद यानी अक्टूबर में 100 करोड़ के आंकड़े को भारत ने हासिल कर लिया है। दोस्तों, कोविड 19 टीकाकरण अभियान की शुरुआत दिल्ली से हुई थी और पहला टीका लगाया गया था दिल्ली के मनीष कुमार को, और 100 करोड़वां टीका किसे लगाया गया है दोस्तों? बनारस के अरुण राय को। दोस्तों, 6 अगस्त को भारत ने 50 करोड़ और 2 अक्टूबर को 90 करोड़ और 21 अक्टूबर को 100 करोड़ का लक्ष्य हासिल किया है। और 100 करोड़ का लक्ष्य हासिल करने वाला भारत दुनिया का दूसरा देश बना है और पहला देश कौन सा है? चीन है, जिसने 100 करोड़ से अधिक लोगों को वैक्सीन लगा दी है। दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, एडिडास की किस बॉलीवुड अभिनेत्री को ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? यानी एडिडास जो है उसने किस बॉलीवुड अभिनेत्री को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो उनका नाम है दीपिका पादुकोण। दोस्तों, एडिडास जो है उसने महिला खेल संबंधी जो कपड़े होते हैं उनके प्रचार करने के लिए, यानी जो उनका परिधान होता है उनका प्रचार करने के लिए बॉलीवुड अभिनेत्री दीपिका पादुकोण को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का बावनवां संस्करण किस राज्य में आयोजित किया जाएगा? तो इसका आंसर है गोवा में। यानी भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का आयोजन कहाँ होगा? गोवा में होगा। दोस्तों, इसकी जानकारी किसने दी है? तो इसकी जानकारी दी है केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने। और आपको याद रखना है कि जो भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव है उसका बावनवां संस्करण 20 से लेकर 28 नवंबर के बीच होगा। एक बात और ध्यान से सुननी है आपको कि जो 2021 में भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का आयोजन होगा उसमें ओटीटी प्लेटफॉर्म को भी आमंत्रित किया गया है, यानी इसमें ओटीटी प्लेटफॉर्म भी शामिल होगा। दोस्तों, भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव की बात करें यानी international film festival of India की बात करें तो इसकी शुरुआत उन्नीस सौ बावन से की थी, की गई थी। दोस्तों, उस समय इसका आयोजन भारत के प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू के संरक्षण में भारत सरकार के फिल्म डिवीजन के द्वारा किया गया था। भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का उद्देश्य है फिल्म निर्माण कला की उत्कृष्टता को दर्शाने के लिए दुनिया भर के सिनेमाघरों को आम मंच प्रदान करना। दोस्तों, international film festival of India Asia में आयोजित किया जाने वाला पहला अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह भी है। अगला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये लास्ट क्वेश्चन होगा। भारत सहित किन देशों ने नया क्वाड बनाने का फैसला किया है?
तो आंसर इसका यूएसए यानी अमेरिका, इजराइल और यूएई। तो दोस्तों हाल ही में चार देशों भारत, अमेरिका, इजराइल और यूएई ने एक नया क्वाड बनाने का फैसला लिया है। इसके लिए इन चारों देशों के विदेश मंत्रियों की एक बैठक हुई है, जिसमें भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर, अमेरिका के विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन और इजराइल के विदेश मंत्री यायर लॉपिड और यूएई के विदेश मंत्री शेख अब्दुल्ला बिन जायद अल नाहयान शामिल हुए थे। तो ये चार दो देश मिलकर के एक इंटरनेशनल इकोनॉमिक फोरमिक फोरम बनाने वाले हैं। ध्यान से सुनिएगा, क्या बनाने वाले हैं? इंटरनेशनल इकोनॉमिक फोरम बनाने वाले हैं। तो दोस्तों आपको याद रखना है कि अमेरिका, भारत, इजराइल और संयुक्त अरब अमीरात यानी यूएई एक नया गठबंधन बनाने वाले हैं, जिसको क्या कहा गया है? इंटरनेशनल इकोनॉमिक फोरम। तो दोस्तों याद रखना है कि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा आने वाले एग्जाम के लिए, तो इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया है तो लाइक करिएगा और राजा गुप्ता को आप अनअकैडमी पर फॉलो कर लीजिएगा। अगर आप उनके माध्यम से कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं तो उसके लिए एक रेफरल कोड यूज करिएगा, राजा नंबर वन। इस लेक्चर को आप शेयर कर दीजिएगा हर एक प्लेटफॉर्म पर, यानी अपने दोस्तों को शेयर करिएगा जिससे Studykar को सपोर्ट मिल सके। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, वंदे मातरम।